गीता सार क्या है क्यूं व्यर्थ की चिन्ता करते हो इससे व्यर्थ डरते हो कौन तुम्हें मार सकता है आत्मा ना बैदा होती है ना मरती है जो हुआ वह अच्छा होगा जो हो रहा है वह अच्छा हो रहा है जो होगा वो भी अच्छा ही होगा तुम भूत का पस्चताप ना करो भविश्य की चिन्ता ना करो वर्तमान चल रहा है तुम्हारा क्या गया जो तुम रो रहे हो तुम क्या लाए थे जो तुमने खो दिया तुमने क्या प्यादा किया था जो नाश हो गया ना तुम कुछ लेकर आए जो लिया यही से लिया जो दिया यही पर दिया जो लिया इसी से लिया जो दिया इसी गो दिया जो आज तुम्हारा है कल और किसी का था परसो किसी और का होगा तुम इसे अपना समझ कर मगन हो रहे हो बस यही प्रसंदता तुम्हारे दुख्रों का कारण है परिवर्तन संसार का नियम है जिसे तुम रित्यु समझते हो वही तो जीवन है एक छण में तुम करोडों के दूश्रे ही चण में तुम दलित्र हो जाते हो तेरा मेरा चोटा बड़ा अपना पराया मन से मिटा दो फिर सब तुम्हारा है तुम सब के हो ना यह शरीर तुम्हारा है ना तुम शरीर के हो यह अगनी जल बाईयू पृत्वी आकास से बना है और इसे में मिल जाएगा प पिर तुम क्या हो तुम अपने आपको भगवान को अपित करो यही सबसे उत्तम सहारा है जो इसके सहारे को जानता है वह भै चिंता और शोख से दूर रहता है जो कुछ भी तुम करता है उसे भगवान को अरपन करता चल ऐसा करने से सदा जीवन मुक्त का अनंद अनुभव करेगा मानव शरीर अस्थिर और आत्मास्थिर है जीवन एक मात्र सत्य है वो है मृत्यू गुस्से पर काबू करना चाहिए क्योंकि क्रोट से व्यक्ति का नाश हो जाता है व्यक्ति अपने कर्मों को नहीं छोड़ सकता है जो ग्यानी व्यक्ति ग्यान और कर्म को एक रूप में देखता है उसी का नजरिया सही है इंसान को अपने मन पर काबू में रखना चाहिए मनुष्य को पहले खुद का आंकलन करना चाहिए और खुद की शम्ता को जानना चाहिए खुद पर पुरा भरोसा रखें और अपने लक्ष को पाने के लिए लगातार प्रयास करें अच्छे कर्म करें और फल के इच्छा ना करें तनाव से दूर रहना चाहेगे क्योंकि तनाव इनसान को सफल होने से रुपता है अपने काम को प्रात्मिक्ता दे और इसे पहले करें लोग में जितने देखता हैं सब एक ही भगवान की भरी बूतियां है जो लोग भवान का सचे मन से ध्यान लगाते हैं वह पूर्ण सिद्ध योगी माने जाते हैं अपने काम को मन लगा करें और काम में खुशी खोजें किसी भी काम से अधिक इनसान के लिए बन सकती है बड़ा खत्रा दूसरे की भलाई पर ध्यान दे सिर्फ अपना मतलब नहीं साधें इश्वार हमेशा मनुष्य का साथ देता है संधे की आदत इनसान के दुख का कारण बनती है भागवद गीता का मुख्य संदेश क्या है भागवद गीता का मुख्य संदेश में कतव्य कर्म और त्याक के बारे में बताया गया है साधी ग्यान, क्रिया और प्रेम पर भी काफी चर्चा की गई है गीता सार में क्या लिखा है महा भारत युद्ध में पगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को जो संदेश दिया वह श्री भागवद गीता के नाम से प्रसीद है भाग्वद गीता क्या सिखलाती है? भाग्वद गीता हमें यह सिखलाती है कि आत्मा अमर है केवल शरीर मरता है, बित्यूझ के समय आत्मा दूशे शरीर में पूर्ण जन्म लेती है यह हैं या जिससे सच्ची शिक्षा को कोई तरह से समझ लिया है वो मोक्ष या नेवान प्राप्त करता है यानि पुर्म जन्म से मुक्ति धेता पढ़ने से क्या फाइदा होता है इमानदारी से करे काम गुद्धिमान बैकती कर्म को परदान रखता है और उसके फल की बारे में कभी नहीं सोचता किसी काम को करने का यही उत्तम उच्चित साधन है शेरी मन्त भागवत गीता में लिखी इन बातों से बदल जाएगा आपका पूरा जीवन आईए चानते हैं गीता की अठारा ग्यान की बाते शेरी मन्त भागवत गीता वह ग्रंथ है जिसका उपदेश भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को कुरुशेत्र में बहा भारत के युद्ध के दोरान दिया था इस पवित्र ग्रंथ में श्री भागवान के मुख से निकली हुई बाते लिखी हैं भागवत गीता में भगवान श्री कृष्ण के उपदेशों का विस्तार में बर्णन किया गया है गीता में दियी गए भगवान श्री कृष्ण के उपदेश आज भी उतने ही सत्य हैं और वैक्ति को जीवन जीने की सहीरा दिखाती हैं यदि कोई वैक्ति गीता के उप्देशों को अपने जीवन में उतारता है तो उस वैक्ति को तरक्की के साथ प्रसिद्धी भी प्राप्त होती हैं। आईए जानते हैं अठारा ज्यान की बातें। सुख एमम आनंद मनुष्य के भीतर ही निवास करती हैं। प्रंतु मनुष्य उसे इस्त्री में, घर में और बहरी सुख सुविधाओं की प्राप्ति के लिए ठोण रहा होता है। श्रेक्रेश्न कहते हैं भगवान की उपासना किवन शरीर से नहीं, बलकि मन से भी करनी चाहिए। इश्वर की वंधना नन उन्हें प्रेम वंधन में पांगता है। मनुष्य की वासना ही उसके पुनट जन्म का कारण होती है। मनुष्य इंद्रियों की अधीन हैं, इसलिए उनके जीवन में विकार और परिशानिया आती है। मनुष्य के अंदर धैर्य, सदचार, स्ने और सेवा जैसे गुण सत्संग के बिना नहीं आते। श्री कृष्ण कहते हैं, जिस परकार शुरीड से वस्त्र मेले होने पर बदलते हैं, एक उसी परकार मन में याने हिर्दय में मेल होने से उसे निकाल देना चाहिए। जवानी में जिसने जादा पाप किये हैं, उसे बुढ़ापे में नेंद नहीं आती। उसे वह पश्चताप में बिटाना पड़ता है। भगवान ने जिसे संपत्ती दी है। उसे गाय को देखकर सेवा करनी चाहिए। इससे भगवान प्रसन होते हैं। जुआ, मंदीरा, पान, हिंसा, असत्य, मंद्य, असत्य और इन सब में कल्यूक का वास है। इसलिए इसका और एक नाम है घोर कल्यूक। अधिकारी शिक्षा को यानि जो ज्यान प्राप्त करने में परिशम करते हैं। उसे सद्गुरु अवश्य मिलता है। भगवान श्रीक्रिष्न कहते हैं कि मनुष्य को अपने हिड़्य को बार बार समझने की कुशिश करनी चाहिए। इश्वर के सिवा उसका कोई नहीं है। साथ ही यह विचार करना चाहिए कि इस ब्रह्मान में भगवान के अलावा कोई उसका साथ नहीं देगा। भोग में शन भर के लिए सुख प्राप्त होता है। साथ ही त्याग में इसता ही अनंद होता है। श्री कृष्ण कहते हैं कि सत्संग इश्वर की करपा से मिलता है। प्रंतु कूर्ष संगित में पढ़ना मनुष्य के अपने ही विचार के कारण होता है। लोब और मोमाया किसी से अधिक लगाव पाप के माता-पिता कहे जाते हैं। साधी लोब पाप का बाप ही है। श्री कृष्ण कहते हैं कि इस्त्री का धर्म है। रोज दुज्जी और पार्वती का पूजन करे। इससे उनकी सुख सम्रिद्धी हमेशा बनी रहती है। मनुष्य को अपने मन और बुद्धी पर हमेशा विश्वास नहीं करना चाहिए। क्योंकि ये बार-बार मनुष्य को दाग देते हैं। खुद को निर्दोश बनाना बहुत बढ़ा गुना साबित होता है। पति-पत्मी पवित्र रिष्टा बनाये रखने से बगवान पुत्र के रूप में उनके घर आने की इच्छा रखते हैं। बगवान इन सभी कसोटियों पर गसकर जाच पर रखकर ही मनुष्य को अपनाते हैं। इसलिए मन में गलत विचार नहीं रखना चाहिए। सदेप सभी के साथ प्रेम भाव से रहना चाहिए। नई वीडियो के साथ वीडियो पसंद आए तो चैनल को सस्क्राइब लाइक शेर सरूर करें। देखने के लिए धन्यावाद। झाल झाल